अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel cooking with Nawazish. आज हम बनाएंगे bhejamasala. Bhejamasala बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक भेजा लिए हैं। इसको हल्दी नमक से बॉईल करके, क्लीन करके, अच्छे से वॉश करके हमने इस तरीके से कट कर लिया है। यहाँ पर हमने एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक कट करके लिया है, एक चम्मच अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट, थोड़ा धनिया पत्ता बारीक कट किया हुआ, आधा कप ऑयल, दो मीडियम साइज़ के प्याज इस तरीके से कट किए हुए, पाव चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से। अभी हम यहाँ पर बर्तन गरम हो चुका है, हम इसमें तेल ऐड करेंगे। तेल गरम हो जाए फिर इसमें हम प्याज डाल देंगे। प्याज थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, पक जाए, इसके लिए हम इसे स्लो फ्लेम पर 5 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। देखिए प्याज इस तरीके से फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम टमाटर और अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट डालेंगे और ये सारे मसाले डाल देंगे। उसके बाद अच्छे से इसे भून लेंगे। अब टमाटर गलने के लिए इसे स्लो फ्लेम पर 2 से 3 मिनट के लिए हम ढककर रख देंगे। देखिए यहाँ पर टमाटर गल चुका है। अब हम इसमें भेजा ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और स्लो फ्लेम पर ढककर पकने रखेंगे। bhejamasala रेडी है। अब हम इसे सर्व करेंगे। देखिए यहाँ पर bhejamasala रेडी है। आप लोग इस recipe को ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आप लोगों को ये recipe कैसे लगी। मेरे video को लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को Subscribe करिए। अल्लाह हाफिज़।